हेलो दोस्तों, मैं सुमन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study by Suman में। तो फिजिक्स में हमने आ, चार चैप्टर कर लिया और इन चार चैप्टर में लास्ट चैप्टर जो हमने किया उस उष्मा और तापमान, ठीक है ना। तो उष्मा और तापमान तक हमने कर लिए सारे एमसीक्यू आपके प्रीवियस ईयर है, जितने भी पेपर आपके बीपीएससी द्वारा करवाए गए हैं बिहार में, ये वही सारे पेपर हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये बीपीएससी एलडीसी मेंस में आया हुआ था 2022 में। तो इसी तरह सारे पेपर आपके टॉपिक वाइज आपके सारे आ, करवाए जाएंगे और फिजिक्स का ही नहीं, इसके बाद हम केमिस्ट्री का करेंगे और हम उसमें हिस्ट्री, पॉलिटी और आपका ज्योग्राफी भी करेंगे, ठीक है ना। तो आज की क्लास शुरुआत करते हैं। उसके पहले जिन्होंने अभी तक क्लासेस नहीं देखी पिछली, जाकर देख लीजिए। दो क्लास हुई हैं, उन दो क्लास में हमने चार चैप्टर कंप्लीट किए हैं और ये आपका चार से पाँच क्लास में हमारा ख़त्म हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद हम केमिस्ट्री अपना शुरू करेंगे। तो आपने नहीं देखी तो जाकर देख लीजिए। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। पहला क्वेश्चन है, टॉपिक है हमारा प्रकाश, और प्रकाश से पहला क्वेश्चन है, एक कटा हुआ हीरा चमकता है। तो एक कटा हुआ हीरा क्यों चमकता है? यह पूर्ण आंतरिक परिवर्तन के कारण चमकता है, ठीक है। नेक्स्ट है, बिजली की मोटर परिवर्तित करती है। तो बिजली की जो मोटर है ये परिवर्तित करती है विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी की एक फोकस दूरी के एक उत्तल लेंस की सतह पर सफ़ेद घोड़े का प्रतिबिंब बनाने के लिए बड़ी संख्या में काले रंग की पतली पट्टियां बनाई जाती हैं, वह प्रतिबिंब कैसा होता है? तो वह प्रतिबिंब होता है काली पट्टियों का एक घोड़ा, ठीक है ना। तो ये आपका क्या हो जाएगा, कम चमक वाला एक घोड़ा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लोरोफिल सूर्य के प्रकाश के डैश तरंग दैर्ध्य को अवशोषित करता है। तो क्लोरोफिल क्या अवशोषित करता है सूर्य के प्रकाश के? तो ये लाल और नीले रंग तरंग दैर्ध्य को क्या करता है, अवशोषित करता है, लाल और नीले। अगला क्वेश्चन है, एलडीई एलईडी यानी प्रकाश उत्सर्जक डायोड जिसे कहते हैं, एलईडी के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? एलईडी प्रकाश स्रोत विद्युत की कम खपत करता है, सही है। एलईडी प्रकाश बल्ब से अधिक अवधि तक कार्य करते हैं, सही है। एलईडी लाल, हरे, पीले, नीले तथा सफ़ेद जैसे रंगों में उपलब्ध होता है, ये बात भी सही है, ये तीनों आपके सही हैं। एलईडी में पारा होता है जो मनुष्य के लिए हानिकारक होता है, ये बात गलत है और यही सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रिज्म से गुजरने पर प्रकाश का कौन सा वर्ण सबसे ज़्यादा झुकता है? तो ये आपका यहाँ से क्या होता है, प्रिज्म पे अब जो है आपका प्रकाश गुजरता है जब, ठीक है ना, तो आपका जो प्रकाश है तो सबसे ज़्यादा कौन सा झुकता है? सबसे ज़्यादा वो आपका बैगनी झुकता है, वॉलेट, ठीक है ना। और सबसे दूर कौन होता है? ये होता है आपका रेड, ओके। तो यहाँ पे आपका बैगनी सही हो जाएगा। अगला है, जब दिन में पानी पर साबुन की फिल्म दिखाई जाती, दिखाई देती है, जब दिन में पानी पर साबुन की फिल्म दिखाई देती है तो यह सुंदर रंग दिखाती है, इस घटना का कारण क्या है? तो यह व्यतिकरण, ठीक है ना, प्रकाश का व्यतिकरण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सितारों की चमकने की प्रकाशीय प्रक्रिया, सितारों की चमकने की प्रकाशीय प्रक्रिया निम्नलिखित में से किसके कारण होती है? तो ये आपका होता है वातावरणीय अपवर्तन के कारण। अगला क्वेश्चन है, उस वैज्ञानिक का नाम बताएँ जिसने कहा था कि पदार्थ को ऊर्जा में बदला जा सकता है। पदार्थ को ऊर्जा में बदला जा सकता है, यह किस वैज्ञानिक ने कहा? तो ये कहा, एक मिनट हम, हम्म, ये कहा आपके आइंस्टीन ने, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैक बोर्ड काला लगता है, ब्लैक बोर्ड काला लगता है क्योंकि यह किसी भी रंग को परावर्तित नहीं करती है, ठीक है, यह किसी भी रंग को परावर्तित नहीं करती है, इसलिए ब्लैक बोर्ड काला लगता है। ऑप्टिकल फाइबर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ऑप्टिकल फाइबर पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर के सिद्धांत पर कार्य करता है। अब यहाँ पे प्रकीर्णन के उदाहरण देख लीजिए। आकाश का रंग नीला दिखाई देता है प्रकीर्णन में, सूर्य का उगते और डूबते समय लाल दिखना, ये सब क्या है? प्रकीर्णन के उदाहरण हैं। अपवर्तन के उदाहरण क्या होते हैं? रात के समय तारों का टिमटिमाना, द्रव में अंशतः डूबी हुई या अंशतः यानी कम डूबी हुई सीधी छड़ टेढ़ी दिखाई देती है। यानी आप ग्लास में पानी लीजिए और कांच की ग्लास में, और पेंसिल को जब डालेंगे तो देखिएगा टेढ़ी दिखाई देता है, तो ये अपवर्तन का उदाहरण होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, आवर्धक कांच में किस प्रकार का लेंस प्रयोग किया जाता है? तो आवर्धक कांच में किस प्रकार का लेंस लिया जाता है? तो ये उत्तल लेंस होता है, ठीक है, उत्तल लेंस होता है। नेक्स्ट, प्रकाश की गति निम्न में से किस माध्यम में न्यूनतम होगी? तो ये आपका कांच में कम होता है प्रकाश का जो है प्रकाश की गति। नेक्स्ट है, साफ आसमान के कारण नीला दिखता है, तो साफ आसमान किसके कारण नीला दिखता है? ये प्रकाश का विक्षेपण हो जाता है जिसकी वजह से आकाश नीला दिखता है। सीवी रमन को विकिरण के निम्नलिखित में से किस घटना से संबंधित उनके कार्य के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया? तो ये दिया गया प्रकीर्णन के जो है वजह से इनको नोबेल पुरस्कार दिया गया। और ये क्वेश्चन आपका आता है, सीवी रमन को 1930 में सौर विकिरण के प्रकीर्णन के लिए नोबेल पुरस्कार मिला, तो ये 1930 में। तारे टिमटिमाते हैं इसका क्योंकि पृथ्वी के वायुमंडल की विभिन्न परतों का अपवर्तनांक लगातार बदलता रहता है। तो तारों का टिमटिमाना क्या होता है? अपवर्तन होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बरसात के दिन में पानी की सतह पर तैरती छोटी तेल की फिल्में शानदार रंग दिखाती हैं, इसके कारण है इसके कारण है व्यतिकरण। हमने दूसरी बार ये क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है। अगला क्वेश्चन है, मृग मरीचिका क्या उदाहरण का कारण क्या है? तो मृग मरीचिका का उदाहरण है वायुमंडल के में ओजोन परत का ह्रास, वायुमंडल के विभिन्न भागों का समान तापन, वायुमंडल के विभिन्न हिस्सों का असमान तापन। असमान और समान में ध्यान रखिएगा, तो यहाँ पे आप असमान तापमान का होता है। नेक्स्ट, किसी बाधा के ऊपर किसी बाधा के ऊपर गुजरते समय प्रकाश की किरण बाधा के किनारों से अंधकार क्षेत्र में थोड़ी झुक जाती है, यह घटना क्या कहलाता है? तो यह घटना आपका विवर्तन कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस परिघटना के कारण रंगीन कांच को महीन पाउडर में कुचलने पर सफ़ेद दिखाई देता है? तो ये प्रकीर्णन के कारण ऐसा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्बर्ट आइंस्टीन के को उनके जिस काम के लिए वर्ष 1921 में भौतिकी में नोबेल पुरस्कार मिला हुआ है, तो ये प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए इन्हें 1921 में नोबेल पुरस्कार मिला। इंद्रधनुष बनने का कारण होता है पानी की बूंदों द्वारा पानी की बूंदों द्वारा सूर्य के प्रकाश का अपवर्तन और परावर्तन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण का की दर सबसे अधिक होती है, तो ये कहाँ पर होगी? प्रकाश संश्लेषण की दर सबसे अधिक होती है लाल प्रकाश में, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लोरोफिल में पाई जाने वाली धातु है, तो क्लोरोफिल में मैग्नीशियम पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव आंख किस वस्तु की छवि दिखा निम्नलिखित में से किस पर बनाती है? तो मानव आंख किसी वस्तु की छवि ये दिखाई देती है रेटिना पर, ठीक है। और क्वेश्चन बनता है कि जब मानव का जो आंख है, जब नेत्र दान किया जाता है तो उसमें कौन सा पार्ट जो है दान किया जाता है? तो ये कार्निया को दान किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से सबसे अधिक प्रकाशीय घनत्व वाला माध्यम कौन है? तो सबसे अधिक प्रकाशीय घनत्व वाला माध्यम ये है आपका हीरा, ठीक है, हीरा है। अगला क्वेश्चन है, रात के समय में खुले आसमान आकाश में तारों के टिमटिमाने को किससे समझाया जा सकता है? तो ये समझाया जा सकता है प्रकाश का अपवर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दर्पण में के सामने खड़े एक व्यक्ति को अपना प्रतिबिंब अपने से बड़ा लगता है, इसका तात्पर्य है कि दर्पण का प्रकार क्या है? तो अगर जो है हम छोटी चीज़ देखते हैं तो क्या करते हैं, छोटी चीज़ को देखने के लिए अवतल या उत्तल। तो इसमें अगर बात करें उत्तल लेंस आपका क्या है, अवतल लेंस हमारा क्या है, ये क्या करता है, बड़ा दिखाई, छोटा दिखाई देता है। कोई भी वस्तु है उसको क्या करता है, बड़ा दिखाई देता है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, बड़े शोरूम और डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट डिपार्टमेंटल स्टोर में इस्तेमाल किया जाने वाला बिजी लेंस दर्पण को होता है। तो किसी भी बड़े शोरूम या डिपार्टमेंट में हम किसका प्रयोग करते हैं, तो ये अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं, ठीक है, सॉरी उत्तल दर्पण का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नाई की दुकान में दो समतल दर्पण रखे जाते हैं, तो नाई की दुकान दुकान में एक दूसरे के समानांतर रखा जाता है। एक लड़का एक दर्पण के सामने 30 सेंटीमीटर की दूरी पर खड़ा होता है, वह अपना सीधा प्रतिबिंब देखता है जिसकी ऊंचाई उसकी वास्तविक ऊंचाई का एक बटा पाँच है। वह कौन सा दर्पण प्रयोग करता है? तो वह प्रयोग करता है समतल दर्पण, ठीक है, आपका उत्तल दर्पण, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कोहरे में हम देख नहीं सकते क्योंकि कोहरे का कोहरा प्रकाश को अवशोषित करता है, कोहरे का अपवर्तन अपवर्तनांक अनंत होता है, कोहरे की बूंदों पर प्रकाश का पूर्ण परावर्तन होता है, कोहरे की बूंदों का प्रकाश प्रकीर्णन होता है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, सूर्य के प्रकाश के वर्ण क्रम में सात रंगों को क्रम में के रूप में दर्शाया जा गया है, तो ये विबग्योर हो जाएगा, ठीक है, विबग्योर। अगला क्वेश्चन है, वेरी पेरिस्कोप किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ये केवल परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है पेरिस्कोप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी ट्यूबलाइट में चोक लगाने का उद्देश्य होता है उच्च वोल्टेज को प्रेरित करना। ये ट्यूबलाइट में चोक लगाने का उद्देश्य होता है, उच्च वोल्टेज को प्रेरित करना। फोटोन है, फोटोन प्रकाश ऊर्जा का एक क्वांटा है, ठीक है ना। अगला है, हीरे की चमक का कारण क्या है? तो हीरे की चमक का कारण है पूर्ण आंतरिक परावर्तन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश का वर्णन वर्ण विक्षेपण संभव है तो ये प्रिज्म में होता है प्रकाश का वर्ण विक्षेपण। एक साधारण टीवी सेट रिमोट कंट्रोल निम्नलिखित में से किस तरंग का उपयोग करता है? तो ये करता है इंफ्रारेड तरंग का प्रयोग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक रंग नहीं है? तो इसमें प्राथमिक रंग आपका लाल, हरा, नीला होता है, लेकिन पीला नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, जब प्रक, जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे में जाता है तो निम्न में से कौन सी आ, कौन सी नहीं बदलती है या बदलता है? तो इसमें आवृत्ति नहीं बदलता है, बाकी वेग, गति, तरंग दैर्ध्य, अपवर्तनांक बदल जाता है, आवृत्ति नहीं बदलती है। अगला है, मानव आंख अपने डैश पर किसी वस्तु की छवि बनाती है तो ये और रेटिना पे बनाती है, ये दूसरी बार रिपीटेड क्वेश्चन आया हुआ है। अगला क्वेश्चन है, प्रिज्म से गुजरने पर प्रकाश का कौन सा वर्ण सबसे ज़्यादा झुकता है? तो ये सबसे ज़्यादा बैगनी झुकता है, ठीक है। और जो है आपका ये कितनी दूसरी बार ये भी आपका क्वेश्चन आ चुका है, तीसरी बार, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, स्पेक्ट्रम में कौन सा, एक मिनट, इसी को हम, स्पेक्ट्रम में कौन सा रंग सर्वाधिक विचलित होगा जब वह प्रिज्म से गुजरेगा? तो ये बैगनी होता है। ये चौथी बार क्वेश्चन आपका अलग अलग लैंग्वेज में आया हुआ है। निकट दृष्टि दोष किसके प्रयोग से उपचारित किया जा सकता है? तो निकट दृष्टि दोष के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? उत्तल जो है आपका, एक मिनट, निकट दृष्टि दोष की बात, अच्छा सॉरी, निकट दृष्टि दोष की बात है तो ये अवतल, अवतलोत्तल लेंस होता है, ठीक है ना।
अगला है, अगला क्वेश्चन है आपका, अच्छा एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये दो दो बार हमारा प्रश्न नंबर फोर्टी फाइव, अच्छा वही मैं कहूँ गलत कैसे हो गया। हम्म, अब हमारा आता है तो ये आपका आंसर हो जाएगा। आप देख सकते हैं अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं निकट दृष्टि दोष में। बात करें अगले क्वेश्चन की, अगला क्वेश्चन है सौर भट्टी में प्रयुक्त होता है, तो सौर भट्टी में अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। दृष्टि की खराबी निकट दृष्टि दोष को डैश के नाम से जाना जाता है, तो ये इनमें से कोई नहीं हो जाएगा होगा, क्योंकि इसमें हाइपरमेट्रोपिया ये आपका होता है, ये आपका दूरदृष्टि दोष से संबंधित है हाइपरमेट्रोपिया, और निकट दृष्टि दोष के लिए मायोपिया होता है, ठीक है ना। कौन से होते हैं? मायोपिया। तो मायोपिया इसमें ऑप्शन में नहीं है, इसलिए ऑप्शन हमारा ई हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष सीवी रमन को रमन प्रभाव के लिए नोबेल पुरस्कार मिला? हमने अभी बताया, मैंने अभी बताया कि आ, ये सन आपसे पूछेगा, ये 1930 में मिला था, ठीक है। लेंस की शक्ति मापी जाती है, तो लेंस की शक्ति वाट में आ, जो है सॉरी लेंस की शक्ति डायप्टर में मापी जाती है, वाट आ, वाट में किसकी शक्ति? विद्युत की शक्ति मापी जाती है, ठीक है ना, विद्युत की शक्ति को मापी जाती है। प्रकाश की जो है ज्योति तीव्रता को कैंडला में मापी जाती है। अगला क्वेश्चन है, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचता है तो आठ मिनट सोलह सेकंड लगता है, आठ मिनट सोलह सेकंड। तो इसमें <coughs> एक ऑप्शन और दे रखा है ई, जिसकी वजह से हमें एग्जैक्ट आंसर यहाँ पे नहीं मिला, तो हम आठ मिनट नहीं लगाएंगे बल्कि हम ई पर जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जब लाल नीले हरे प्रकाश के पुंज एक स्थान पर पड़ते हैं तब प्रकाश का रंग होता है, तब प्रकाश का रंग क्या होता है? सफ़ेद होता है, जब लाल नीला हरा दोनों एक साथ, तीनों एक साथ रहते हैं। इंसिडेंट एंगल को क्रिटिकल एंगल में परिवर्तित करने के लिए रिफ्रैक्टिव एंगल का माप क्या होता है? तो ये 90 डिग्री माप होता है। अगला क्वेश्चन है, निर्वात में प्रकाश का वेग कितना होता है? तो निर्वात में प्रकाश का वेग होता है थ्री इंटू टेन के पावर एट होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किस प्रक्रिया के कारण तारे स्वयं चमकते हैं? तो ये नाभिकीय संलयन के द्वारा होता है। अगला क्वेश्चन है, रेगिस्तान में गर्म दोपहरी में मरीचिका निम्न कारण से दिखाई देती हैं, तो ये आपका पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण दिखाई देती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉन्टैक्ट लेंस बनते हैं, कॉन्टैक्ट लेंस ये पीवीसी से बनते हैं, पीवीसी से, पीवीसी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीवीसी का फुल फॉर्म देख लीजिए, poly vinyl chloride. Okay, next question है, जब एक प्रकाश किरण वायु से कांच की सिल्ली में प्रविष्ट होती है उसका तरंग दैर्ध्य घटता है, ठीक है ना, उसका तरंग दैर्ध्य घटता है। ये दूसरी बार रिपीटेड क्वेश्चन है अलग लैंग्वेज में। बस देखिए तरीका बदलता है, बाकी क्वेश्चन वही होते हैं, आंसर वही होता है, बस लैंग्वेज को चेंज कर दिया जाता है। सरल सूक्ष्मदर्शी में निम्न में से कौन सा, सॉरी, सरल सूक्ष्मदर्शी में निम्न में से होता है, तो सरल सूक्ष्मदर्शी में कम फोकस दूरी का उत्तल लेंस होता है, ठीक है, कम फोकस दूरी का उत्तल लेंस लगा होता है। अगला क्वेश्चन है, इंद्रधनुष किस घटना के कारण बनता है? तो ये बनता है वर्ण विक्षेपण के कारण। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, तरण ताल की वास्तविक से कम गहराई दिखाई देने का कारण है। तरण ताल की वास्तविक से कम गहराई दिखाई देने का कारण एक ही होता है आपका अपवर्तन, ठीक है, अपवर्तन। अगला क्वेश्चन है, इसमें आप तरण ताल की वास्तविक से कम गहराई दिखाई देता है अपवर्तन में तारे टिमटिमाते हुए दिखाई पड़ते हैं। सूर्योदय से पहले और सूर्यास्त के समय ये क्या होता है, आ, जो है आ, सूर्य क्या होता है, आ, रेड दिखाई देता है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समतल दर्पण का नाभ्यंतर होता है, ये आपका अनंत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समतल दर्पण से वस्तु दो मीटर की दूरी पर रखी है तो उसके प्रतिबिंब और वस्तु के बीच की दूरी कितनी होती है? ये चार मीटर होती है। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश की गति शून्य अवकाश में कितनी होती है? तो ये आपका थ्री इंटू टेन की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड होता है। ये आपका कम से कम तीसरी बार क्वेश्चन आया हुआ है। सही कथन चुनिए, लाल प्रकाश का तरंग दैर्ध्य बैंगनी प्रकाश से कम होती है। अच्छा, विबग्योर हम देख लेते हैं, विबग्योर, ठीक है ना, ये है आपका विबग्योर। तो इन्होंने बोला है लाल प्रकाश का, एक मिनट अब मुझे यहाँ नहीं लिखना था, ओके अब ठीक है। तो इन्होंने बोला लाल प्रकाश का तरंग दैर्ध्य बैंगनी प्रकाश से कम है, तो कहाँ कम है, ज़्यादा है, ठीक है। लाल प्रकाश तरंग दैर्ध्य हरे रंग से ज़्यादा है, हरे रंग से ज़्यादा है लाल का, सही बात है, तो ये बात आपकी सही हो जाएगी, ठीक है, ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दृश्य स्पेक्ट्रम के तरंग दैर्ध्य की सीमा क्या होती है? ये आपका होता है तीन हज़ार नौ सौ आपका जो है से लेके आपका छिहत्तर सौ, ठीक है ना। तो ये आपका बी आपका आंसर ठीक सही हो जाएगा। बात करें अगले क्वेश्चन की, अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे सारा है, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, ठीक है, इस चार्ट का स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश में सात रंग होते हैं, रंगों को अलग करने का जो है तरीका क्या है? तो ये इसको क्या करेंगे आप, प्रिज्म से गुजारिए, ठीक है ना। प्रिज्म से रंगों को अलग किया जा सकता है, फिल्टर बिल्कुल नहीं, फिल्टर वल्टर से क्या मतलब है। अगला क्वेश्चन है, पढ़ने में काम आने वाले ग्लासेस किस प्रकार के लेंस से बनते हैं? तो ये आपका बनता है उत्तल लेंस या अवतल लेंस, तो ये बनता है आपका अवतल लेंस से, ठीक है ना, सॉरी उत्तल लेंस से। अगला क्वेश्चन है, दूरदृष्टि दोष निवारण के लिए काम में लेते हैं, तो ये अवतल उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है, और निकट दृष्टि दोष के लिए आप उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं, निकट दृष्टि दोष के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं दूरदृष्टि दोष के लिए। अगला क्वेश्चन है, दोपहर बारह बजे किस दिशा में इंद्रधनुष दिखाई देते हैं? तो यह नहीं देख सकते, दोपहर बारह बजे दिख नहीं सकता, या तो शाम को या तो आपका सुबह का होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, दाढ़ी बन, दाढ़ी बनाने के लिए, सॉरी यहाँ पे मैंने बात गलत बोल दी, दो त्रे, क्या नाम है आपका, ये जो है इंद्रधनुष आपके तीन उसमें दिखाई देते हैं, एक प्राथमिक, द्वितीय और दूसरा आपका, तीसरा आपका होता है दोपहर को, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, दाढ़ी बनाने के लिए काम में लेते हैं अवतल लेंस का, अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। अवतल लेंस आपका निकट दृष्टि दोष के लिए यूज होता है और उत्तल लेंस आपका जो है दूरदृष्टि दोष के लिए प्रयोग करते हैं। अवतल दर्पण का प्रयोग हम दाढ़ी बनाने के लिए करते हैं, उत्तल दर्पण का प्रयोग जो है आपके बड़े बड़े शोरूम में यूज होते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश विकिरणों की प्रकृति कैसी होती है? प्रकाश विकिरणों की प्रकृति जो होती है ये आपका होता है तरंग, तरंग एवं कण दोनों के समान होते हैं। अगला है, यदि किसी ऐनक के लेंसों की शक्ति प्लस दो डायोप्टर हो तो इसकी फोकस दूरी कितनी होती है? इसकी फोकस दूरी आपकी हो जाती है पचास सेंटीमीटर, ओके, पचास सेंटीमीटर हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, भारी पानी, अच्छा यहाँ पे दिया है न्यूटन की खोज ब्रिटिश भौतिक वैज्ञानिक जेम्स चाडविक, ये क्या ही हो जाता है, जेम्स चैडविक ने 1932 में की थी। न्यूट्रॉन एक आवेश सहित मूलभूत कण है जो परमाणु के नाभिक नाभिक में प्रोटॉन के साथ पाया जाता है, ओके। अगला क्वेश्चन है, पा, भारी पानी हैवी वाटर होता है, तो भारी पानी कौन सा होता है? ये ड्यूटेरियम ऑक्साइड होता है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, deuterium oxide, deuterium oxide. Next question है, प्लूटोनियम न्यूक्लाइड प्लूटोनियम न्यूक्लाइड के नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या होती है, तो ये आपका होता है 148, ठीक है। प्लूटोनियम न्यूक्लाइड के नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या 148 होती है। ये नेक्स्ट चैप्टर आपका जो है प्रकाश नहीं है, आपका अगला चैप्टर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, क्रायोजेनिक इंजनों का प्रयोग डैश में किया जाता है। तो ये प्रकाश और इस चैप्टर क्वेश्चन प्रकाश में ही आते हैं ये सारी चीज़ें, इनको हम प्रकाश के साथ ही पढ़ते हैं, ठीक है। तो उससे संबंधित क्वेश्चन है। क्रायोजेनिक इंजनों का प्रयोग डैश में किया जाता है, ये किया जाता है रॉकेट में क्रायोजेनिक इंजनों का प्रयोग। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकिरण मोबाइल संचार व्यवस्था में प्रयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है माइक्रोवेव में। माइक्रोवेव विकिरण का मोबाइल संचार व्यवस्था में प्रयोग करते हैं माइक्रोवेव। अगला क्वेश्चन है, अच्छा अगला क्वेश्चन है, नाभिकीय रिएक्टर में नाभिकीय विखंडन से विद्युत उत्पन्न करने के लिए साधारण प्रयोग किया जाने वाला तत्व क्या है? ये है आपका यूरेनियम। अगला क्वेश्चन है, परमाणु रिएक्टरों में से किस प्रकार प्रक्रम द्वारा विद्युत उत्पादित की जाती है? नाभिकीय विखंडन के द्वारा प्रयोग किया जाता है। परमाणु रिएक्टर में निम्नलिखित में से किसका ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है यूरेनियम का। अगला क्वेश्चन है, एक तत्व में इलेक्ट्रॉनों और न्यूट्रॉनों की संख्या क्रमशः 18 तथा 20 है, इस तत्व की द्रव्यमान संख्या क्या होगी? तो इस तत्व की द्रव्यमान संख्या 38 होती है। इन दोनों को हम क्या कर देंगे? इन दोनों को जोड़ देंगे। अगला क्वेश्चन है, परमाणु नाभिक की खोज किसने की थी? परमाणु नाभिक की खोज रदरफोर्ड ने की थी 1912 में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भौतिकी की किस शाखा में अति सूक्ष्म कणों की चाल का अध्ययन किया जाता है? तो ये क्वांटम मैकेनिक्स के उसमें किया जाता है इसका अध्ययन। अगला क्वेश्चन है, एक परमाणु के केंद्र पर धनावेशित हिस्सा कहलाता है, न्यूक्लियस कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, गार्ड गॉड पार्टिकल है, तो गॉड पार्टिकल क्या होता है? हिग्स बोसॉन होता है। हिग्स बोसॉन को गॉड पार्टिकल कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, कॉस्मिक किरणें, कॉस्मिक किरणें क्या होती करती हैं? ये अवशोषित कण होती हैं। कॉस्मिक किरणें अवशोषित, सॉरी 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 आवेशित कण होते हैं आपके कॉस्मिक कण, ठीक है ना, आवेशित कण। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस निम्नलिखित में से किसमें ऋणात्मक आवेश होता है? तो ऋणात्मक आवेश की बात किया है, ये आपका होता है बीटा कण में, ठीक है ना, बीटा कण में ऋणात्मक आवेश पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, जिस तत्व के परमाणु में दो प्रोटॉन, दो न्यूट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन हो, उस तत्व की द्रव्यमान संख्या क्या होती है? चार होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु के नाभिक में निम्न कण होते हैं। तो परमाणु के नाभिक में कौन कौन से कण होते हैं? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं, ठीक है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारी पानी वह पानी होती है, होता है जिसका हाइड्रोजन का स्थान आइसोटोप ले जाता है, ठीक है, जिसका, जिसमें हाइड्रोजन का जो स्थान होता है वो आइसोटोप आ जाता है उस स्थान पे, ठीक है। अगला है, विद्युत ऊर्जा पैदा की जा सकती है, तो विद्युत ऊर्जा आपका पैदा की जा सकती है यूरेनियम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गामा किरणें, गामा किरणें उच्च ऊर्जा वाली विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं, तो ये आपका उच्च ऊर्जा वाली विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं गामा किरणें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाभिकीय ऊर्जा परिवर्तित है, ये पिंड ऊर्जा का परिवर्तित रूप है नाभिकीय ऊर्जा। निम्न, निम्नांकित में से किसका और अधिक विभाजन नहीं किया जा सकता? अणु का और अधिक विभाजन नहीं किया जा सकता है। तो हमने यहाँ पे दो चैप्टर कंप्लीट कर लिया और दो से आपके तीन, एक से दो क्लास और आपकी बची हैं, दो से तीन क्लास आपकी बची हैं और ये तीन क्लास में आपका पूरा फिजिक्स कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद हम केमिस्ट्री की क्लास शुरू कर देंगे, ठीक है ना। तो अभी दो क्लास इसके पहले हो चुके हैं, जिन्होंने नहीं देखी है जाकर देख लीजिए, आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट क्लास है। और करंट अफेयर की क्लास आपको आठ बजे मिलती है सुबह और बारह बजे आपको फिजिक्स क्लास मिलती है। इसके अलावा ग्यारह बजे आपको मिल जाती है दस मिनट का भंडारा, जिसमें इम्पोर्टेंट पॉइंट्स पे हम बात करते हैं। तो चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और अपने साथियों को शेयर करके उन्हें भी इस चैनल से जोड़ लीजिए। मिलते हैं हम अगली क्लास में। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।